करोना वाइरस को फहलने से रोकने के लिए सफाई कर्मचारियों की एक एहम भूमिका है. इसलिए आपको, खुद को करोना वाइरस से सुरक्षित रखना है और इन बातों को ध्यान में रखकर सावधानी से काम करना है. एक, मास्क, दस्ताने और जूते पहन कर ही कच्रा इकठा करें. दो, कच्रा इकठा करते समय अपने मुँ, नाक या आँखों को ना छुएं. तीन, करोना वाइरस दूशित पानी या सीवर के पानी से संचारित नहीं होता. चार, जब आप अपना काम पूरा कर लें, तो अपने हाथों को साबुन और पानी से अच्छी तरह से धोलें. पाँच, काम के समय जो कपड़े और दस्ताने आपने पहने थे, उन्हें गर्म पानी से धोएं और धूट में सुखाएं. चै, यदि आप सर्दी, खासी, आबुखार से पीड़ित हैं, तो निश्चित रूप से डॉक्टर से मिलें. साथ, इस्तिमाल किये हुए मास्क से होने वाले जोखिम से निपटने के लिए, पटना नगर निगम द्वारा घर घर में काली थेलियां बाती जा रही हैं. अगर आपको कच्रा एकठा करते समय, ये काली थेलियां मिलती हैं, तो इन्हें अन्य कच्रे के साथ ना मिलाएं, बलकि एक बड़ी थेली में इन्हें एक अत्रित करें, और इन्हें बायो मेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट यूनिट में जलाने के लिए भेजतें. याद रखें कि ऐसी थेलियों को बिना मास्क और दस्तानों के ना उठाएं. आठ. अगर मास्क थेलियों में नहीं और ऐसे ही फैके हुए मिलते हैं, तो इन्हें दस्ताने पहन कर कच्रे से अलग करें. बड़ी काली थेली में एकठा करें और बायो मेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट यूनिट में जलाने के लिए भेज दें. इन सब ही बातों का पालन करके आप करोना वाइरस से खुद भी सुरक्षित रह सकते हैं और इसे फैलने से रोक सकते हैं. याद रहे, काम के बाद अपने हाथ साबुन और पानी से अच्छे से धोले.